एक बच्ची का मैसेज आया था, वो कह रही थी मैं बड़ा डिमोटिवेट फील कर रही हूँ, पता नहीं मेरा सिलेक्शन होगा नहीं होगा। तो सीधी सी बात है बेटा, अभी आपके पास, मैंने उस दिन भी बोला था, आज भी कह रहा हूँ, प्लीज इस तरह के नेगेटिव थॉट्स मत लाइए, क्योंकि अभी आपके पास बहुत टाइम है और हमारा सिलेबस बहुत आराम से कंप्लीट हो जाएगा। जो टाइम लिमिट दी हुई है उसी के आसपास कहीं ना कहीं बड़े आराम से खत्म हो जाएगा बेटा। अननेसेसरी इस तरह के मन में थॉट लाके आप अपने आप को परेशान करते हो, बेचैन करते हो। आज मैं आपको जिंदगी की एक सच्चाई बताऊं, जब मैं पढ़ाई कर रहा था, जब मैं प्रिपरेशन कर रहा था, मुझे भी एक बार एंजाइटी हुई थी, ये बात सच है। टेंशन होती है, कहना आसान होता है कि टेंशन मत करो, लेकिन जिसके ऊपर बीतती है ना उसको पता होता है। तो भाई ऐसा कुछ नहीं है कि टेंशन मुझे ना हुई हो, टेंशन तो मुझे भी होती थी। ये लगता था कि लाइफ में क्या होगा, कैसे होगा, ये वो फलाना ढिमाका, मन में नेगेटिव थॉट्स आते थे कि अगर ये नहीं बने तो क्या बनेंगे, क्या होगा लाइफ में, आगे लाइफ कैसे होगी। कोई ऐसा तो था नहीं कि अम्मा बाबूजी के पास बहुत अनाप शनाप दौलत हो, ये हो वो, कि भाई कोई सोने चांदी के चम्मच में होते हैं ना खाना खा रहे हो, ऐसा तो कुछ था नहीं। जो भी था सब वो सिर्फ अपने दम पे ही करना था, कैसे ना कैसे करके। तो लाइफ में ये भी था कि यार फैमिली की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी थी, आगे बढ़ना भी था, कुछ बनना भी था। तो इस तरह की एंजाइटी हुई थी, मेरे को भी होती थी, इसमें कोई शक नहीं, इस तरह की टेंशन मेरे को भी होती थी। लेकिन यकीन मानो मैं अपने आप को बस यही समझाता था कि यार चुपचाप काम करता रहे, बाकी चीज़ों को समय पे छोड़ दे, लाइफ में जो होना होगा धीरे धीरे सामने आता रहेगा। तो भाई इसी तरह से अननेसेसरी परेशान ना हो। अभी आपके पास बहुत टाइम है, अभी आपके पास क्या कहते हैं जनवरी आने में बहुत समय है, अभी आपके पास फेब ये वो आने में अभी बहुत समय है। तो अगर आप ये सोचते रहेंगे कि मेरा क्या होगा, मैं ट्वेल्थ भी पास हो पाऊंगा नहीं हो पाऊंगा, मेरा मेंस क्लियर होगा नहीं होगा, मेरा एडवांस क्लियर होगा या नहीं होगा, अगर मैं इस तरह की नेगेटिव थॉट्स अपने मन में रखूंगा बेटा, तो मैं जो अपना बेस्ट दे सकता हूं मैं वो भी नहीं कर पाऊंगा। मैं आपको बहुत एक छोटा सा एग्जांपल दे रहा हूं, बात को बहुत ज्यादा नहीं खींचूंगा, फिर मुझे आज बहुत कुछ आगे बताना भी है, तो इसलिए मैं बात को ज्यादा नहीं खींचूंगा। एक याद है, एक लोग बाग कभी-कभी कुछ जिनको बहुत अच्छी प्रैक्टिस होती है तो जो प्लेइंग कार्ड्स होते हैं ना, प्लेइंग कार्ड्स, वो उससे इस तरह का पिरामिड बनाते हैं। जल्दी से मुझे बताओ हाँ या ना, जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ। होते हैं ना लोग बाग एक गेम खेलते हैं, वो ऐसे प्लेइंग कार्ड्स के थ्रू इस तरह से क्या कहते हैं पिरामिड टाइप का बना देते हैं। पता है नहीं पता है? हाँ वेरी गुड, पता है सर, वेरी गुड। तो बेटा अगर वो प्लेइंग कार्ड्स के थ्रू अगर मैं आपसे कहूं कि मुझे पिरामिड बनाना है और मुझे कोई टेंशन नहीं है, मुझे कोई टाइम लिमिट नहीं है, कुछ नहीं है, बस मुझे बोल दिया जाए कि बनाना है, मैं बड़े आराम से धीरे धीरे और कोशिश कर करके धीरे धीरे करके जैसे तैसे बना लूंगा। लेकिन मुझे बोला जाए कि भैया तुम्हें एक मिनट का समय दे रहे हैं, तुम्हें पांच मिनट का समय दे रहे हैं, तुम्हें दस मिनट का समय दे रहे हैं, भले चाहे तुम्हें प्रैक्टिस हो या ना हो, बस तुम तो इस पर्टिकुलर ड्यूरेशन में करके दिखाओ, ये पिरामिड बना करके दिखाओ। तो क्या होगा? बहुत से लोग हैं जो नहीं कर पाएंगे, अगर उनको प्रैक्टिस नहीं है तो वो नहीं कर पाएंगे। तो इसी तरह से जब आप अपने दिमाग को हद से ज्यादा एक टारगेट दे देते हो, हद से ज्यादा एक टेंशन दे देते हो, तो फिर इंसान नेगेटिव माइंडसेट में चला जाता है और फिर वो जो अपना बेस्ट परफॉर्मेंस दे सकता है वो भी नहीं दे पाएगा। जी हाँ, दिस इज द रियलिटी। जो वो अपनी बेस्ट परफॉर्मेंस दे सकता है वो वो भी अपनी बेस्ट परफॉर्मेंस नहीं दे पाएगा। तो अगर आप अपना बेस्ट देना चाहते हो तो बेटा ये जो एंजाइटी नाम का शब्द है इसको अपने दिल और दिमाग से निकाल दो। अपने आप को मजबूत बनाओ, कुछ इस तरह का बनाओ कि तुम्हारे ऊपर आस पड़ोसी, घर बार, इन सबके किसी के नेगेटिव थॉट्स का कोई असर ना हो। तुम कुछ अपने आप को इस तरह से ढालो अभी से कि तुम्हें आगे, अभी तो मतलब बहुत कुछ बाकी है यार, अभी तो बस शुरुआत हुई है। यूं मान के चलो कि तुम्हारे पास फिलहाल खोने को कुछ नहीं है, जो भी है सिर्फ पाना ही पाना है। तो जब खोने को कुछ नहीं है तो डर किस बात का? और यकीन मानो मैंने अपने आप को बुरे वक्त में यही सिखाया क्या कि यार अगर ठीक है जो होगा सो होगा, कुछ तो मिलेगा, अभी है क्या, कुछ भी नहीं है, लेकिन मेहनत करूंगा तो कुछ तो मिलेगा ना, तो बस जो मिलेगा वही अच्छा है। तो बस इस हौसले के साथ धीरे धीरे आगे बढ़ते रहा करो। बाकी तो यार सारे टीचर्स जो भी हैं पीडब्ल्यू के, हर एक टीचर्स वो आपके साथ हैं, टाइम टू टाइम आपको वो मोटिवेट करते ही रहते हैं। क्यों परेशान होना यार, क्यों परेशान होना? दिल और दिमाग से ये निकाल दो यार। मैंने भी वो बहुत बुरा वक्त देखा है यार, मुझे भी पता है बहुत बुरा समय में होता है वो, मतलब यकीन मानो ना रातों में नींद सही तरह से आती है, ना दिन में खाना सही तरह से खाया जाता है, ना चैन से जिया जाता है। लेकिन बस अपने दिल के किसी कोने में हिम्मत बनाए रखनी पड़ती है कि ये वक्त है, ये भी निकल जाएगा। बात समझ में आ रही है? ये वक्त है, ये भी धीरे धीरे करके निकल जाएगा, ठीक है? बस इसलिए कहता हूं, ठीक है, परेशान मत हुआ करो। मैं तुम्हारी तकलीफ समझता हूं यार, ऐसी बात नहीं है कि मैं तुम्हारी तकलीफ नहीं समझता हूं, समझता हूं, लेकिन बस एक ही बात कहूंगा, अगर किसी कंसेप्ट में प्रॉब्लम आ रही है, क्वेश्चन प्रैक्टिस बढ़ा दो, इसके अलावा बेटा कोई इलाज नहीं है। बुखार तो पैरासिटामोल से ही उतरेगा ना, बुखार तो पैरासिटामोल से ही उतरेगा ना यार। तो जो चीज जिसके लिए बनी है वो करनी पड़ेगी। तो क्वेश्चन प्रैक्टिस करो, अगर किसी क्वेश्चन में समस्याएं आती हैं किसी टॉपिक में, क्वेश्चन प्रैक्टिस करो।
और ये कुछ बच्चे कहते हैं कि सर आ, क्या कहते हैं, मेरा तो दोपहर का स्कूल है, मैं क्या करूं? अरे भाई मैं कहता हूं तू किस्मत वाला है कि तेरा दोपहर का स्कूल है। सबसे फ्रेश टाइम, सबसे फ्रेश मूड जो होता है इंसान का, जिस समय उसको मैक्सिमम चीजें याद हो जाती हैं, मैक्सिमम चीजें उसके दिल दिमाग में बैठ जाती हैं, वो सुबह का ही होता है। भाई उठ जाना, क्या कहते हैं, रात की क्या कहते हैं ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे सो और सुबह पांच बजे छह बजे उठ जा भाई मेरे, पांच बजे उठ जा और फिर अपना क्या कहते हैं पढ़ना शुरू कर। देख पूरा दिन ऐसा लगेगा जैसे अपना ही है, अपना ही है, पूरा दिन अपना ही है। मैं तो कहता हूं बहुत किस्मत वाले बच्चे होते हैं जिनका दोपहर में स्कूल होता है। सबसे बढ़िया फ्रेश मूड होता है उनका, सुबह सुबह आराम से वो दिल खोल के पढ़ सकते हैं। अपने लेक्चर्स देखो, साथ के साथ नोट्स बनाओ और मस्ती से आगे बढ़ते जाओ। होता क्या है ना, तुम पूरे दिन स्कूल में थक चुके होते हो, अब इस समय छोटे छोटे तो हो तुम, हाँ क्या कहते हैं, ए, किसी की उम्र पंद्रह साल होगी, किसी की सोलह साल होगी, छोटे छोटे से तो बच्चे हो अभी तुम। अब उसमें क्या होता है, तुम आते हो और क्या कहते हैं पूरे दिन स्कूल में बिता के आते हो, फिर तुम दो बजे से तीन बजे से यहाँ चालू हो जाते हो। तो मैं भी मानता हूँ यार कि तुम कितनी तकलीफ में जीते होगे, लेकिन उसका सिर्फ एक ही सोल्यूशन है बेटा, अपने आप को रिलैक्स रखना सीखो, पानी वानी ज़्यादा से ज़्यादा पिया करो, अपनी बॉडी को हाइड्रेट रखा करो। थोड़ा सा अगर समय मिले और मेरी बात अपील करे तो ज़्यादा नहीं, हार्डली दो पाँच मिनट मेडिटेशन कर लिया करो। अगर किसी में बिलीव करते हो तो उसको याद रख लिया करो, उसको याद कर लिया करो। कसम से कह रहा हूं बहुत पावर मिलती है बॉडी को, और फिर आगे बढ़ा करो, समझे? हाँ, ऐसे परेशान मत हुआ करो यार, अच्छा नहीं लगता, मतलब बहुत तकलीफ होती है, मैसेज आते हैं सर मेरे ये वो, अच्छा नहीं लगता, बहुत तकलीफ होती है, पढ़ के ही तकलीफ होती है कि यार देखो बच्चा बहुत पैनिक है इस समय। चलिए आइए अगला क्वेश्चन करते हैं बेटा, आगे देखते हैं।